तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Khan Sir के बारे में, Khan Sir कौन है और क्या उन पर आरोप है और क्यों उन पर एफ I R दर्ज हो चुकी है। आज मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Khan Sir का पूरा नाम फैजल खान है और वे पटना के निवासी हैं और इनका जो पेशा है वो है टीचिंग, मतलब ये पढ़ाते हैं वो भी यूट्यूब पर, जो कि इनका चौदह प्लस मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं इनके यूट्यूब पर। वहां पर ये पढ़ाते हैं और जो इनका पढ़ाने का जो तरीका है ये अपने चैनल्स पर मनोरंजन तरीके से पढ़ाते हैं। इनके पढ़ाने के तरीके से बहुत बच्चे इनसे अट्रैक्ट होते हैं, बहुत बच्चे इनसे बहुत कुछ सीखते हैं और कहीं ना कहीं इन पर चौदह मिलियन की फैमिली है जो इनको जिन्होंने इनको सब्सक्राइब किया हुआ है, इनकी वीडियोस देखते हैं। हर वीडियो पर इनके मिलियंस में व्यूज़ होते हैं क्योंकि इनका जो पढ़ाने का जो अंदाज है, पढ़ाने का जो तरीका है वो बहुत अल्टीमेट है। विद एग्जाम्पल के साथ ये पढ़ाते हैं। अब अगर कोई भी सवाल ये करते हैं विद एग्जाम्पल के साथ, विद इमेजेस के साथ ये उस पर समझाते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूं इन पर आरोप क्या लग रहा है। बेसिकली जो इनकी ऑडियंस है वो सारी की सारी स्टूडेंट है और आरोप इन पर यह लग रहा है कि अपने स्टूडेंट को भड़काने का काम कर रहे हैं Khan Sir. अपने स्टूडेंट जो जो इनके स्टूडेंट हैं उनको भड़काने का काम कर रहे हैं Khan Sir. तो इसमें अब कितनी सच्चाई है वो तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। लेकिन अब जो ट्विटर में जो ट्रेंड कर रहा है वो है arrest Khan Sir, मतलब छात्रों को भड़काने का आरोप है। देख सकते हैं किस तरह से लोगों ने इनके बारे में लिखा हुआ है, arrest Khan sir, arrest Khan sir. और यहाँ पर ये ट्रेंड भी कर रहा था और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह की किस तरह से स्टूडेंट जो ट्रेन को तो ट्रेन के जो हुक हैं वो निकालने में लगे हुए हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं are you support Khan sir and Khan sir and other teachers. और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की ओर, और आप देख सकते हैं हर जगह पर arrest Khan sir, arrest Khan sir. Bhajpa की सरकार है तभी कानून के तहत कार्रवाई हो रही है, ये सब भी लिखा हुआ है। यार एक यहाँ पर यहाँ पे आप देख सकते हैं छात्रों को उकसाने का नतीजा ये रहा कि अब ट्रेनों में आग लगा रहे हैं, जल्दी से जल्दी Khan Sir की गिरफ्तारी होनी चाहिए। तो मतलब हर कोई गिरफ्तारी को लेकर के मांग कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हर किसी ने Khan Sir को लेकर के बहुत सारे ट्वीट्स और रीट्वीट्स किए हुए हैं। तो इस तरह से इनको इन पर आरोप लगाया जा रहा है। अब ये कितना सच है ये तो आने वाले हमें समय में ही पता चलेगा। खान जी एस में इन्होंने अभी अभी पैंतालीस मिनट पहले एक वीडियो डाली जिसको जिसको लगभग चार लाख लोगों ने देख लिया है और उस पर लिखा हुआ है अट्ठाईस जनवरी को कोई स्टूडेंट आंदोलन नहीं करेगा। इनके आप टाइटल में भी देख सकते हैं अट्ठाईस जनवरी प्रोटेस्ट कैंसल्स, अट्ठाईस जनवरी को कोई प्रोटेस्ट नहीं होगा। बेसिकली ये आर आर बी और एन टी पी सी के अगेंस्ट ये कर रहे थे क्योंकि शायद इनको कुछ रैंक की प्रॉब्लम्स आ रही थी जिस वजह से ये प्रोटेस्ट कर रहे थे। लेकिन अब इन्होंने हाल ही में अभी पैंतालीस मिनट पहले एक वीडियो डाली है जिसमें इन्होंने लिखा है अट्ठाईस जनवरी को कोई स्टूडेंट आंदोलन नहीं करेगा। तो ये भी एक बड़ी खबर है। दोस्तों आपको पता ही होगा आर आर बी और एन टी पी सी का रिजल्ट आ चुका है, जिस वजह से आफ्टर रिजल्ट जो स्टूडेंट थे वो भड़क गए और उन्होंने ट्रेन को जला दिया, और इसमें कहीं ना कहीं खान सर की साजिश बताई जा रही है, जिस वजह से खान सर पर एफ I R दर्ज कर दिया गया है। इस वजह से ट्विटर पर भी यही ट्रेंड कर रहा है कि भाई arrestkhansir. तो दोस्तों ये वजह है खान सर को अरेस्ट करने की, ये वजह है खान सर पर एफ I R दर्ज करने की कि उनको बताया जा रहा है। हालांकि कुछ इंटरव्यू में वो अपनी सफाई पेश कर रहे हैं, ऐसी कोई भी भड़काने वाली बात नहीं कही है मैंने अपने स्टूडेंट को कि वो ट्रेन जलाएं या वो चक्का जाम करें या वो दंगा भड़काने का काम करें, ऐसे वो सब ऐसे वो इंटरव्यू में बात करते हुए नजर आ रहे थे। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें कितनी क्रेडिबिलिटी है, वो तो आने वाले समय में ही पता चलेगा कि इनको अरेस्ट किया जाता है कि नहीं किया जाता है। लेकिन फिलहाल खान सर पर एफ I R दर्ज हो चुकी है। अब देखना यह है कि उन पर किस तरह की कार्रवाई की जाएगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, उनके उनके स्टूडेंट्स ने खान सर को छोड़ने की मांग की है। बहुत सारे ट्वीट्स इस तरह के भी वायरल हो रहे हैं। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे खान सर पर क्यों एफ I R दर्ज कराई गई है और क्यों उनको अरेस्ट करने की बात की जा रही है, क्यों उनको अरेस्ट करने की मांग की जा रही है। तो दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।